22 जनवरी को श्री राम मंदिर का उद्घाटन होना है, प्राण प्रतिष्ठा होनी है, लेकिन उससे पहले कहीं ना कहीं राजनीति भी राम मंदिर को देखने को मिल रही है। राम मंदिर को लेकर कांग्रेस के कई नेता हैं जो मंदिर जा नहीं रहे हैं, लेकिन कुछ नेता ऐसे भी हैं जो भगवान श्री राम को अपना आराध्य बता रहे हैं और साथ ही ये भी कह रहे हैं कि हम भी उनके ही वंशज हैं। यहाँ पर Saharanpur के कुछ सीनियर सिटीजन्स हैं, उनसे हम यहाँ बात करेंगे। कांग्रेस के नेता हैं इमरान मसूद। कल उनका परसों एक बयान हुआ था मेरठ में, उन्होंने कहा था कि राम हमारे आराध्य हैं और हमारे वंशज हैं। तो क्या वाकई में ही उनका आराध्य हैं, सिर्फ चुनावी कोई स्टेटमेंट लगा आपको उनका?
देखिए, जहाँ तक इमरान मसूद साहब की बात है, वो हमारे शहर Saharanpur के राष्ट्रीय स्तर के नेता हैं और हम लोग गैर राजनीतिक व्यक्ति हैं, इसलिए हम किसी नेताजी के वक्तव्य पर कोई टिप्पणी करना उचित नहीं समझते हैं। आप व्यक्तिगत रूप से हमारी राय जो है वो ये है कि मंदिर बन रहा है, भव्य मंदिर बन रहा है और 500 साल का एक कलंक जो बर्बर आक्रांताओं द्वारा हमारा मंदिर तोड़ा गया था वो बन रहा है। वो हमारे लिए, हिंदू समाज के लिए और राष्ट्र के लिए बड़ी गौरव की बात है और हमारे लिए बहुत प्रसन्नता की बात है।
श्री राम सबके हैं
जी, सबके हैं, इसमें कोई दो राय नहीं।
जी।
भारत में रहने वाले सभी लोग कहीं न कहीं इन्हीं से परिवर्तित होकर के किसी भी धर्म में गए हैं, इसलिए श्री राम सभी के हैं।
जी, तो जिस तरह से उन्होंने कहा है कि हमारे वंशज हैं।
मैंने फिर कहा कि मैं किसी भी राजनेता के वक्तव्य है कोई, चूँकि हम गैर राजनीतिक हैं, हम उस पर कोई व्यक्तिगत टिप्पणी करना उचित नहीं समझते हैं और उचित ही नहीं समझते।
चलिए, ये तो स, जी, जी, ये एक सवाल तो पूछ सकता हूँ कि कुछ लोग नेता ऐसे भी हैं जो 22 जनवरी को शामिल नहीं हो रहे हैं उद्घाटन में।
देखिए, वो उनकी मर्जी है, वो क्यों नहीं शामिल हो रहे, उनकी क्या राजनीति है, क्या वोट नीति है, क्या तुष्टिकरण की नीति है, नेताओं की अपनी नीति है, वो क्या कर रहे हैं वो उनका विषय है।
जी, ठीक है,
पर हम ये मानते हैं कि जो जा रहे हैं वो वाकई जो है राष्ट्र प्रेमी है, राम प्रेमी है, सनातन प्रेमी है, हिंदू धर्म प्रेमी है।
ठीक है। आप बताएं कि जो इमरान मसूद के स्टेटमेंट को आप क्या चुनावी स्टेटमेंट देखते हैं, क्या वाकई में उन्होंने सही कहा है? बिल्कुल
निश्चित रूप से चुनावी स्टेटमेंट है, चुनाव नज़दीक आ रहे हैं इसलिए स्टेटमेंट है।
जी।
इससे पहले गालियां भी देते थे राम को, मगर इस देश की जनता को वो स्वीकार नहीं है।
गाली तो शायद उन्होंने कभी नहीं दी।
नहीं दे रहे हैं, और नेता दे रहे हैं, कांग्रेस के दे रहे हैं, और राम के अस्तित्व को ही नहीं मानने।
जी,
और मैं तो ये कहूँगा जो राम के अस्तित्व को नहीं मानना, जिन्होंने गोलियां चलवाई उन्हें इनवाइट ही क्यों किया जा रहा है? नहीं करना चाहिए इनवाइट सरकार को, या जो भी हमारे, अ, हिंदू विश्व हिंदू परिषद के लोग उन्हें बुला रहे हैं, नहीं बुलाना चाहिए।
ठीक है। क्या कहेंगे सर आप इस?
मैं तो सिर्फ इतना ही कहूँगा कि जिनको राम बुला रहे हैं वो जा रहे हैं और जिनको राम नहीं बुला रहे वो नहीं जा रहे।
जी जी।
मैं तो भगवान पे विश्वास करता हूँ, भगवान जिनको बुलाएगा वो जाएंगे ही जाएंगे, जिनको नहीं बुलाएगा वो घर बैठे रहेंगे।
बात चल रही थी कि परसों मेरठ में ही कहा गया है उनकी तरफ से कि इमरान मसूद की तरफ से कि इमरान वो श्री राम जो है वो हमारे आराध्य हैं और हम सब के हैं और हम भी उन्हीं के वंशज हैं। तो क्या लगता है आपको उनका बयान को?
देखिए, उन्होंने जो भी कहा है वो ठीक है। अगर वो ये मानते हैं कि वो उनके वंशज हैं तो हैं, ठीक है, हमें कोई एतराज़ नहीं है।
चलिए, आप कुछ कहेंगे सर?
हाँ, मैं बिल्कुल यही कहना यही कहना चाहूँगा कि उन्होंने जो कहा कि राम हमारे वंशज हैं, उन्होंने क्या गलत कहा?
जी।
हम सारे उसी के तो वंशज हैं, चाहे वो अल्लाह है, भगवान है, सब है, सब उसी के वंशज हैं, किसके नहीं है। वो हमारे सिर्फ मानने की तो विचारों विचारों के अलग अलग विचारों की बात है, कोई मानता है कोई नहीं मानता, लेकिन ये तो उन्होंने सब कहा, चाहे वो खुदा है चाहे अल्लाह है चाहे कुछ भी हो, सब वंशज तो हम सब उसी के हैं, ऊपर वाले के।
जी जी।
अब वहाँ जाने या ना जाने के बाद तो सिर्फ एक है, जो संगठन ये कह रहा कि हम वहाँ नहीं जाएंगे, उनको निमंत्रण भी दिया, उनके अंदर कहीं ना कहीं एक हीन भावना है। वो कह रहे कि सारा क्रेडिट तो ये ले गए बीजेपी कर रही, सारा काम बीजेपी कर रही, अगर हम वहाँ चले गए तो हमारी तौहीन ना हो जा। तो सिर्फ यह बात और कुछ नहीं है। अंदर से मन में तो उनके हैं कि हमें निमंत्रण दे हम आवें, जाना चाह रहे, लेकिन जब ब्याह में चाचा तो नाराज हो जाना, वो नाराज हुए बैठे फुप्पा बनना चाह रहे हैं, समझे नहीं तो, तो लेकिन इच्छा है उनके जाने की और जाएंगे भी, मैं आपको दिखा दूंगा अभी, देख थोड़े दिन के बाद देखना, वो जाएंगे भी।
वो तो पहले जा रहे हैं पंद्रह तारीख से, पंद्रह तारीख को जा रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे, वो बिल्कुल जाएंगे। और दूसरी बात एक और, मैं तो अपने संगठन के माध्यम से एक ही बात कहूँगा आपको, पहले भी मैंने एक दो लाइन के जरिए कही थी, लेकिन आज उसमें मैं आपको एक अंतरा और और सुनाऊंगा।
जी सुनाइए।
मेरा सबसे यही आह्वान है कि सब अपना अपना गीत भर प्रभु राम के बारे में गा रहे हैं, तो मैं तो आप सबसे यही आह्वान करूंगा, चलो जी बन ठन के घरों से निकल के अवध में राम आए हैं। चलो जी बन ठन के घरों से निकल के अवध में राम आए हैं। झूमे नाचे सारी नगरिया, झूमे नाचे सारी नगरिया, माता लुटाए शगुन। झूमे नाचे सारी नगरिया, माता लुटाए शगुन। दर्शन होंगे बचपन के भरत लक्ष्मण के, अवध में राम आए हैं। अवध में राम आए हैं, अवध में राम आए हैं। चारों दिशाएं खुशियां मनाएं, ढोल बजे मृदंग। चारों दिशाएं खुशियां मनाए, ढोल बजे मृदंग। नैन कटीले शत्रुघ्न के, बोलो जी सब मिलके, अवध में राम आए हैं। अवध में राम आए हैं, अवध में राम आए हैं। सरयू किनारे दर पे तिहारे, सरयू किनारे दर पे तिहारे, मन में लिए ये उमंग। सरयू किनारे दर पे तिहारे, मन में लिए ये उमंग। आए हैं अनुयायी, मिलेंगे चारों भाई, अवध में राम आए हैं, अवध में राम आए हैं। धन्यवाद।
कुछ पॉलिटिशियन कह रहे हैं कि जो राम मंदिर उद्घाटन है वो सिर्फ भाजपा का एक इवेंट है, क्या कहेंगे आप उस पर?
नहीं, इवेंट तो भाजपा का इसको ना माना जाए, एक हिंदुओं की बहुत बड़ी आस्था थी और ये एक 500 साल कितने सालों से चला आ रहा था डिस्प्यूट, अब ये क्लियर हुआ है, तो इसको किसी पॉलिटिकल रूप ना दिया जाए। चाहे जैसे आप बार बार पूछ रहे हैं कि इमरान मसूद कहें या कोई भी कहें, वो तो फारूक अब्दुल्ला भी कह कह चुके हैं कि हम भी राम के वंशज हैं। तो ये एक राजनीति भी चल रही है, आगे आने वाला इलेक्शन भी है, उसको मद्देनज़र देखते हुए इस तरह के स्टेटमेंट चलते रहते हैं। ये चलते रहें, इससे कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन इसको राजनीतिकरण ना किया जाए, इसका अच्छे से हो, ये खुशी की बात है।
इमरान मसूद के शब्दों का कहीं ना कहीं राजनीतिकरण हो रहा है क्या, क्या कहेंगे इस पर?
नहीं, इमरान जी ने जो भी वक्तव्य दिया, अपना अपनी आस्था प्रभु श्री राम में प्रकट करी है, मैं उनका सम्मान करता हूँ। उनके आदरणीय गुरु जो मोहम्मद साहब थे, पौराणिक गुरु, उनका भी यही संदेश था कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब हम एक ही हैं, एक ही माता पिता की संतान है। रामायण में भी कहा गया कि एक राम दशरथ का बेटा, एक राम घट घट में लेटा, एक राम का सकल पसारा, एक राम है प्रभु से न्यारा। तो ये प्रभु श्री राम जो है वो सकल पसारा इन्हीं का ही है। हम सब जीव जो है प्रभु श्री राम की संतान है। वो भिन्न भिन्न रूपों में धर्म गुरु बन के, कभी वो गुरु नानक के रूप में आ गए, कभी वो क्राइस्ट के रूप में आ गए, कभी मोहम्मद साहब के रूप में आ गए। तो मैं इस चीज़ का समर्थन करता हूँ। ये हमारी एक भारतीय एकता के लिए अच्छा प्रमाण है, ये होना चाहिए।
ठीक है सर, एक बात करूँगा, बात राम मंदिर की चल रही है, अभी कुछ दिन पहले फिर से स्वामी प्रसाद मौर्य ने स्टेटमेंट दे दिया कि कार सेवकों पर जो गोली चलाई गई थी वो बिल्कुल ठीक थी क्योंकि अशांति फैल रही थी वहां पर।
देखिए, एक बात बहुत स्पष्ट मैं कहना चाहता हूँ
जी।
कि कांग्रेस, कम्युनिस्ट और इस विचारधारा से निकले हुए धर्मनिरपेक्षतावादी जब से देश आज़ाद हुआ है तब से ही ये हिंदू धर्म के खिलाफ है।
जी।
वोट के लिए मुस्लिम तुष्टिकरण करना और हिंदुओं को जातियों में बांटना इनका ये उद्देश्य रहा है। इसलिए लगातार हिंदू धर्म, सनातन धर्म और श्री राम के विरुद्ध इस तरह के अनर्गल आरोप विचार प्रकट करते रहते हैं, जिससे कि ये मुस्लिमों का तुष्टिकरण कर सकें और अपने को भी लाइमलाइट में रख सकें। जहाँ तक दूसरा प्रश्न आप बार-बार कर रहे हैं कि कुछ लोग जा रहे हैं, कुछ नहीं जा रहे हैं, क्रेडिट भाजपा ले रही है। देखिए, एक नेचुरल बात है कि जब से भारत की जनसंघ की स्थापना हुई थी तब से उसके एजेंडे में तीन आइटम हमेशा रहे हैं: राम मंदिर के भव्य निर्माण की, समान नागरिक संहिता की और धारा 370 कश्मीर से समाप्त करने की। तो वो उस आंदोलन को तब से लगातार चला रहे हैं और बाकी जितने भी विपक्षी दल हैं हमेशा राम मंदिर आंदोलन में उनका कभी कोई सहयोग तो रहा ही नहीं, बल्कि उसका विरोध करते रहे हैं। तो जो इस समय कार्यक्रम चल रहा है वो श्री राम तीर्थ क्षेत्र न्यास की तरफ से चल रहा है, उसने तो सभी को आमंत्रित किया है। ये कोई भाजपा ने आमंत्रित नहीं किया, आरएसएस ने आमंत्रित नहीं किया, विश्व हिंदू परिषद ने आमंत्रित नहीं किया। विश्व हिंदू परिषद, भारतीय जनता पार्टी, आरएसएस तो इसमें केवल सहयोगी भर हैं और तीर्थ न्यास ने उनको भी आमंत्रित ही किया है, इसलिए वो जा रहे हैं। और जो नहीं जा रहे, हमारे एक साथी ने बहुत सही कहा कि जो हिंदू धर्म में, राम में और राष्ट्र में आस्था रखते हैं वो ज़रूर जाएंगे। और वास्तविकता जो हम एक सामाजिक हिस्सा है कि प्रभु श्री राम जिनको बुलाएंगे और जो उनमें आस्था रखते होंगे केवल वही जाएंगे, और जो उनमें आस्था नहीं रखते उनको राम बुलाएंगे। तीर्थ क्षेत्र के न्यासी बुलाने से क्या होता है, पर राम तो उनको बुला ही नहीं रहे तो वो जाएंगे कैसे? बात स्पष्ट है जो है।
तो ये सीनियर सिटीजन है Saharanpur के, इनकी प्रतिक्रिया आपने देखी है। इमरान मसूद का जो स्टेटमेंट आया उसको भी कहीं ना कहीं सही ठहरा है। इसके अलावा राम मंदिर के निमंत्रण पर लेकर जो राजनीति चल रही है उस पर साफ तौर पर कहना है कि प्रभु श्री राम ने शायद उनको नहीं बुलाया, इसलिए वो लोग वहाँ पर जा नहीं पा रहे हैं और इस पूरे मामले पर राजनीति होनी भी नहीं चाहिए। TV9UP के लिए Saharanpur से विकास कपिल।